नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं करिश्मा सिंह। देश के ऐसे कई राज्य हैं जहां corona संकट गहराता जा रहा है। देश के ऐसे कई राज्य हैं जहां न सिर्फ lockdown की स्थिति बनी है, जबकि सब कुछ लॉक कर दिया गया है। लोगों को घरों में एक बार फिर से कैद कर दिया गया है। आगे क्या कुछ खबर है आपको डिटेल में बताते हैं। महाराष्ट्र के पुणे हो या महाराष्ट्र के अकोला और नागपुर में भी एक बार फिर से lockdown लगा दिया गया है। नागपुर अकोला के बाद पुणे में भी नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। पुणे में रात ग्यारह बजे से छह बजे तक नाइट कर्फ्यू लगाने का ऐलान किया गया है। यही नहीं, इकतीस मार्च तक स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे। इसके अलावा होटल और बार रात दस बजे से सुबह दस बजे तक बंद रहेंगे। इसके अलावा महाराष्ट्र के मंत्री नवाब अली ने कहा कि परभनी जिले में corona के बढ़ते मामलों को देखते हुए हमने वहां राज आज रात बारह बजे से सोमवार सुबह छह बजे तक lockdown लगाने का फैसला किया है। हम परभनी जिले के आसपास इलाकों में रहने वाले लोगों से अनुरोध करते हैं कि सरकार के इस फैसले में अपना सहयोग दे। देश के विभिन्न राज्यों में बढ़ते corona के मामले को देखते हुए बिहार सरकार भी एक बार फिर से सतर्क हो गई है। स्वास्थ्य विभाग ने होली को देखते हुए पूरे राज्य में corona जांच की गति को तेज करने का निर्णय लिया है। खासकर रेलवे स्टेशन और बस अड्डों पर भी रैंडम जांच करने का निर्देश दिया है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने सभी अड़तीस जिलों के सिविल सर्जनों को निर्देश दिया है कि corona जांच की गति को तेज करें। इसके लिए टीम बनाकर पूर्व की भांति रैंडम जांच कर बढ़ाए और आवश्यकता के अनुसार R T P C R जांच भी करे। प्रत्यय ने इसके मद्देनजर शुक्रवार को सभी जिले के सिविल सर्जनों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बैठक की। इसमें corona के बढ़ते मामलों को नजर रखने की भी हिदायत दी। उन्होंने पटना, कटिहार, भागलपुर, मुजफ्फरपुर सहित वैसे जिले जहां ट्रेन खुलती है और वापसी होती है, वहां विशेष रूप से स्टेशनों पर रैंडम जांच करने का निर्देश दिया है। खासकर महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों से आने वाले यात्रियों की रैंडम जांच का निर्देश दिया गया है। साथ ही बस स्टैंड जहां दूसरे राज्यों से यात्री आते हैं, वहां भी टीम भेजकर जांच कराने का निर्देश दिया गया है। बैठक में राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निर्देशक मनोज कुमार एम और अपर सचिव कौशल कुमार किशोर भी मौजूद थे। corona टीकाकरण अभियान भी जारी रहेगा। विभाग ने ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायती राज संस्थाओं के प्रतिनिधियों के साथ समन्वय स्थापित कर टीकाकरण अभियान जारी रखने का निर्देश दिया है। इसके तहत शुक्रवार को पंचायती राज संस्थाओं के प्रतिनिधियों के लिए विशेष टीकाकरण अभियान चलाया जाएगा। देश में बढ़ते corona मामले को देखते हुए बिहार सरकार भी सतर्क हो गई है। स्वास्थ्य विभाग ने निर्देश दिया है कि बस स्टैंड और रेलवे स्टेशनों पर रैंडम corona जांच कराई जाए। होली को मद्देनजर देखते हुए स्वास्थ्य विभाग सतर्क हो गई है। बस स्टेशन, रेलवे स्टेशनों पर रैंडम corona जांच करने का निर्देश दिया गया है।
ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर ले और फेसबुक पर लाइक करना ना भूलें।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेसबुक पर लाइक जरूर करें।